दोस्तों, देखते हैं भारत के किसी भी राज्य में मरीज दिखाने के लिए ऑनलाइन appointment कैसे लें और इस वीडियो में हम देखेंगे कि दिल्ली के AIIMS में हम ऑनलाइन appointment कैसे ले सकते हैं। दोस्तों, जितने भी बड़े अस्पताल हैं वहाँ पर अगर आपको किसी पेशेंट को दिखाना है तो कई दिनों तक इंतजार करना पड़ेगा, बहुत तरह की गहमा गहमी रहती है, बहुत भीड़ रहती है और कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ता है। हम क्या करेंगे, इस वीडियो के अंदर दिखाएँगे कि ऑनलाइन appointment आप कैसे ले सकते हैं और इन समस्याओं से बच सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको सरकारी वेबसाइट खोलनी है और ये सरकारी वेबसाइट है O R S dot G O V dot in. जैसे ही आप सरकारी वेबसाइट देखेंगे आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही सामने वाली फोटो हट जाएगी और ये उसका दोस्तों इंटरफेस आएगा आपके सामने। आपको बुक appointment नाउ पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों ये वाले सारे स्टेट्स हैं। आप जिस राज्य में जिस अस्पताल में appointment लेना चाहते हैं अपने मरीज को दिखाने के लिए, आप यहाँ से इसको नीचे कर कर अपना स्टेट सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं इस वीडियो के अंदर दिल्ली के अंदर AIIMS के अंदर appointment लेकर आपको दिखाऊँगा उदाहरण के थ्रू। तो मैंने दिल्ली पे क्लिक किया, आप अपने हिसाब से राज्य सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करते ही दिल्ली के जो अस्पताल इस वेबसाइट से जुड़े हैं उन सबकी लिस्ट आ जाएगी। तो जैसे मुझे AIIMS में चाहिए तो AIIMS पे क्लिक करना है। AIIMS पे क्लिक करते ही दोस्तों appointment पर क्लिक करना है। इस तरीके से आएगा, नया appointment है या पुराना appointment आपको देखना है। तो चूँकि मुझे न्यू appointment लेना है तो न्यू appointment पर क्लिक करना है। इस तरीके से आपके सामने जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर जो आप देना चाहते हैं आपके पास मांगा जाएगा, तो आपको मोबाइल नंबर यहाँ पर एंट्री करनी है और यह कैप्चा भरना है और सबमिट पे क्लिक करना है। दोस्तों आपके पास एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालना है और प्रोसीड पे क्लिक करना है। दोस्तों आधार से appointment के लिए आपको I have आधार पर क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से ऑप्शन आएगा। चूँकि आपने AIIMS सेलेक्ट किया है, ये स्टेट जो आपने सेलेक्ट किया था, जो अस्पताल आपने सेलेक्ट किया था, अब यहाँ पर आपको कौन सा सेंटर लेना है, आप यहाँ के जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने लिस्ट आएगी और ऐसे ही आपको कौन सा डिपार्टमेंट लेना है, लेने के बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। दोस्तों मैंने यहाँ पर मेन हॉस्पिटल सेलेक्ट किया है, मेडिसिन डिपार्टमेंट सेलेक्ट किया है और क्लिनिक मेडिसिन सेलेक्ट किया है। आपको सेलेक्ट कर कर प्रोसीड पे क्लिक करना है। दोस्तों appointment का दिन बुक करने के लिए आपके सामने इस तरह का ऑप्शन आएगा। जहाँ पर ग्रीन है मतलब उस दिन आप appointment ले सकते हैं, जहाँ पर ये वाला कलर है मतलब appointment अवेलेबल नहीं है, और जहाँ पर ऐसा कलर है मतलब उस दिन छुट्टी है, हॉलिडे है। अब आप देख सकते हैं अक्टूबर के महीने के अंदर कहीं पर भी ग्रीन कलर नहीं है, तो आप यहाँ पर जैसे क्लिक करेंगे आपको नेक्स्ट मंथ दिखाएगा ये। तो मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब नवंबर आ चुका है और नवंबर में यहाँ पर अवेलेबल है। तो आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे इस तरीके से आपके सामने ऑप्शन आएगा सेलेक्ट appointment डेट। आपको क्या करना है, प्रोसीड पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ पर अपने आधार नंबर की या फिर आधार पर जो वर्चुअल आईडी है उसकी एंट्री करनी है। यहाँ पर टिक करना है, कैप्चा भरना है और सबमिट पे क्लिक करना है। दोस्तों, उसके बाद वापस आपसे ओटीपी मांगा जाएगा और आपको वापस कैप्चा भरना है और प्रोसीड पे क्लिक करना है। और ये रही आपके सामने appointment की डिटेल्स। जो आपने appointment लिया था उसकी डेट ये है, जो क्लिनिक आपने लिया था, मेडिसिन सेलेक्ट किया था, ये वाला हॉस्पिटल है, ये डिपार्टमेंट है और ये वाला जो आपने मोबाइल नंबर दिया था। हमें कंफर्म करने के लिए बुक appointment पे क्लिक करना है और ये रहा आपके सामने कंफर्मेशन स्टेटस appointment का। यह है आपका appointment आईडी और यहाँ पर आपका यूएचआईडी रहेगा। हमें अगर प्रिंट लेनी है तो आप प्रिंट रिसिप्ट पे क्लिक कीजिए। इस तरह से आपके सामने ऑप्शन आएगा। बाकी जानकारी आप यहां से भी देख सकते हैं। और जब आप प्रिंट पे क्लिक करेंगे और ये रही appointment स्लिप आपके सामने, ये आपका क्यूआर कोड है, ये फोटो है और यहां पर आप पूरी अपनी जानकारी टैली कर सकते हैं। दोस्तों, अब हमें क्या करना है, पेमेंट के लिए पे नाउ पे क्लिक करना है और इस तरीके से आपके सामने ऑप्शन आएगा, आपको कितने रुपए पे करने हैं, आपको प्रोसीड टू पे पे क्लिक करना है। आप पेमेंट क्रेडिट कार्ड से भी कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से भी कर सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं, क्यूआर कोड और यूपीआई सभी ऑप्शन से कर सकते हैं। और जब आप पेमेंट करेंगे तो पेमेंट करने के बाद आपका ऐसा आएगा पेमेंट स्टेटस। तो दोस्तों, यह है ऑर्डर नंबर जो आपने पेमेंट किया था और यह है आपका payment for appointment ID is successful, ऐसा मैसेज आएगा आपके सामने। पेशेंट का नाम रहेगा, उसकी डेट ऑफ बर्थ रहेगी, उसका एड्रेस रहेगा, appointment डेट रहेगी और यूएचआईडी जो बनी है उसकी जानकारी है। अब हमें क्या करना है, ओपीडी कार्ड को प्रिंट करना है, तो ओपीडी कार्ड पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करते ही आपके सामने ऐसा ऑप्शन आएगा, आप सेव कर सकते हैं। और दोस्तों, ये रहे आपका आउट पेशेंट डिपार्टमेंट या ओपीडी कार्ड, ये रही वापस जानकारी आपके सामने। तो दोस्तों, इस तरीके से आप भाग दौड़ से बच सकते हैं और बड़ी आसानी से घर बैठे अपने मोबाइल से ऑनलाइन appointment ले सकते हैं भारत के किसी भी राज्य में, किसी भी अस्पताल में जो इस वेबसाइट पर अवेलेबल है। दोस्तों, इसी तरह के इंपॉर्टेंट अपडेट्स के लिए आप चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी तरीके से नए अपडेट्स के साथ मैं फिर आपके सामने हाजिर रहूंगा। सुरक्षित रहिए, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।